तो पार्ट थर्टी टू की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ पिछला एपिसोड खत्म हुआ था। गुआन दोही को ढूंढता हुआ मैडम जू के गार्डन में आता है और उसे कहता है कि तुम्हें मेरी वजह से गिव अप करने की जरूरत नहीं है, तुम्हारे लिए जो सही है जिससे तुम खुश रहोगी वो करो, क्योंकि जो तुम्हारे लिए बेस्ट है वही मेरे लिए भी बेस्ट है। जिस पर दोही कहती कि मैंने उन सबको खो दिया जिनसे मैं प्यार करती थी, मेरे मॉम डैड और मैडम जू, और अब मेरी वजह से तुम्हें भी कुछ हो जाएगा। इस पर गुआन कहता है कि मुझे अपनी फिक्र नहीं है। कहकर वो दोही के करीब जाता है उसे किस करता है। प्लांट शावर से उनके ऊपर पानी गिरता है, पर इससे भी इनकी किस कंटिन्यू रहती है। पानी की वजह से दोनों भीग गए थे, इसीलिए दोही को गुआन की इंजरी की फिक्र होती है, इसीलिए वो उसे जल्दी से घर चलने को कहती है। पर गुआन उसका हाथ पकड़कर उसे रोकता है और तभी उनके आसपास सब कुछ रुक जाता है। जो देख दोही सरप्राइज होती है तो गुआन उसे बताता है कि मेरे पावर्स वापस आ गए हैं, जो सुन दोही काफी खुश होती है और गुआन को हग करती है। जिसके बाद दोनों अपने घर आते हैं, जहाँ दोही गुआन की इंजरी को चेक करती है। इससे माहौल थोड़ा रोमांटिक बन जाता है एंड their romance continues. लेकिन इसी के साथ हम देखते हैं गुआन के ऑफिस में सारी घड़ियां रुक जाती है। अब इसका क्या मतलब होगा ये तो हमें कहानी में आगे पता चलेगा। अगले सुबह गुआन उठकर दोही को प्यार से सोता हुआ देख रहा होता है और अपने आप से कहता है कि क्या इसी फीलिंग की वजह से इंसान प्यार में पागल होता है। तभी दोही भी जाग जाती है, पर गुआन को ऐसे उसे देखता हुआ देखकर दोही तो शर्मा कर ब्लैंकेट ओढ़ लेती है। गुआन पूछता है क्या हुआ, तो दोही पूछते कि तुम कब से जागे हुए हो। गुआन कहता है बस कुछ देर पहले से। तो दोही पूछती क्या मैं खर्राटे ले रही थी। गुआन कहता है वैसे मुझे उससे भी खराब चीजों से कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोही पूछती फिर क्या मैंने सच में खर्राटे ली। गुआन कहता है नहीं तो, पर दोही तो फिर भी शाई फील कर रही थी, इसीलिए वो तो अपना फेस नहीं दिखा रही होती है। तो गुआन कहता है मुझे भूख लगी है, चलो बाहर खाने चलते हैं। तो दोही अपना ब्लैंकेट हटाकर कहती है। दोही कहती मुझे लगा था कि एक कप पोर ओवर कॉफी से तुम्हारा काम चल जाएगा। गुआन कहता है हाँ मुझे पता है कि कॉफी से काम चल जाएगा, पर शायद मैं भी अब ऑलमोस्ट इंसान ही बन चुका हूँ, इसलिए मुझे भूख लग रही है। जो सुन दोही स्माइल करती है और फिर दोनों उसी रेस्टोरेंट में जाते हैं जहाँ दोनों की मुलाकात पहली बार हुई थी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से। पर गुआन ने इस बार पूरा रेस्टोरेंट बुक नहीं किया था। इस बारे में पूछने पर गुआन बताता है मुझे रियलाइज हुआ कि इतने सारे इंसानों के बीच साथ में बैठकर खाना खाने से आसपास का एनवायरनमेंट काफी अच्छा एंड लाइवली लगता है और ये आइडिया मुझे इतना भी बुरा नहीं लगा। जो सुन दोही स्माइल करती है तभी उनके पास वेटर मेनू लेकर पहुंच जाता है। तो गुआन उसे कपल सेट लाने के लिए कहता है। इस पर वेटर बताता है कि कपल सेट तो सिर्फ क्रिसमस के टाइम मिलता है। गुआन कहता है पर हम तो यहाँ कपल सेट खाने के लिए ही आए थे, इसीलिए क्यों ना तुम आज के दिन को ही क्रिसमस समझ लो और हमारे लिए कपल सेट लेकर आओ। इस पर वेटर उसे बताता है कि कपल सेट के इंग्रेडिएंट्स अभी अवेलेबल नहीं है। अब ये सुन गुआन को तो गुस्सा आ रहा था, इसीलिए दोही दोनों के लिए सेम डिश ऑर्डर कर देती है। तो गुआन दोही से कहता है कि ये लोग हम डेमंस के साथ भेदभाव कर रहे हैं, सिर्फ जीसस के बर्थडे के दिन ही कपल सेट क्यों अवेलेबल होती है। तो दोही कहती है हम क्रिसमस के दिन वापस आएंगे और तुम्हारे फेवरेट केक के साथ सेलिब्रेट करेंगे। गुआन कहता है तुम एक डेमन को जीसस का बर्थडे सेलिब्रेट करने के बारे में कह रही हो। दोही थोड़ा सीरियस होकर पूछती है क्यों तुम नहीं करना चाहते। तो गुआन हंसते हुए कहता नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है, मैं तो बस यूं ही कह रहा था, लेकिन क्रिसमस के दिन पर सभी लोग इतना ड्रामा क्यों करते हैं। दोही कहते क्योंकि क्रिसमस सभी को बहुत खुश करती है, मानो जैसे सभी लोग दोबारा से बच्चे बन गए हो। गुआन कहता है तभी मैं सोचूं कि क्रिसमस के दिन इतना शोर शराबा क्यों होता है। तभी गुआन के पीछे से इन्हें आवाज सुनाई देती है दोही के पुराने ब्लाइंड डेट का, जो एक और लड़की के साथ ब्लाइंड डेट पर ही आया था। तो वो उस लड़की को अपने बारे में कुछ ज्यादा ही बढ़ा चढ़ा कर कह रहा था कि एक बार मैं बहुत ही अमीर लड़की के साथ ब्लाइंड डेट पर आया था, जिसे मुझसे पहली नजर में ही प्यार हो गया था, वो तो मुझसे शादी करने के लिए मरे जा रही थी। मुझसे शादी करने के लिए तो वो मेरे पीछे ही पड़ गई थी, लेकिन मैंने उसे मना करते हुए कह दिया कि मैं किसी अमीर लड़की का कुत्ता बनकर नहीं रहना चाहता। इस तरह मैंने उस अमीर लड़की के शादी के प्रपोजल को ठुकरा दिया। अब उसकी बकवास सुनकर दोही तो पक जाती है, पर गुआन ये सब सुनकर कहता है अच्छा तो तुझे कुत्ता नहीं बनना है तो फिर तो हर चीज को ऐसे स्मेल क्यों करता था। अब इन्हें यहाँ देख कर ही वो तो अपने ब्लाइंड डेट से कहता है कि हमें किसी और जगह जाना चाहिए। ये कहकर वो चुपचाप से खिसक लेता है, पर गुआन को तो उस पर गुस्सा आ रहा होता है, इसलिए वो उसे मजा चखाने के लिए दोही को अपना हाथ देने के लिए कहता है कि उसकी हिम्मत कैसे हुई तुम्हारे बारे में ऐसा कुछ बोलने की, कुत्ता बनने का बड़ा शौक है, इसे अभी दिखाता हूँ इसे, ताकि तुम्हारे बारे में कुछ भी बोलने से पहले वो सौ बार सोचे। दोही कहती है ऐसा कुछ करने की कोई जरूरत नहीं है, वैसे मैंने ही तो उसे शादी रजिस्टर कराने के लिए कहा था। जो सुन गुआन कहता है तुम अभी उस गधे की साइड क्यों ले रही हो। ये बोलकर वो दोही से थोड़ा नाराज होने का नाटक करता है। दोही को पता था कि उसे कैसे मनाना है। वो कहती है कि शायद मैंने तुम्हें नहीं बताया कि आज मैं काम पे नहीं जा रही हूँ, क्योंकि आज मुझे तुम्हारे साथ कंपनी का एनिवर्सरी जो मनाना है। जो सुन गुआन तो बहुत खुश हो जाता है। इधर बटलर सोनवाल फाउंडेशन में गुआन के रूम के बाहर होता है क्योंकि उसे गुआन की फिक्र थी, लेकिन रूम के अंदर से तो उसे कोई रिस्पॉन्स ही नहीं मिलता। इधर दोही और गुआन पार्क में होते हैं, जहाँ दोही गुआन को बताती है कि मुझे काम पे जाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। गुआन कहता है पर तुम तो अपने काम से ही प्यार करती थी। दोही कहती हाँ करती तो थी, जब तक मुझे एक डेमन से प्यार नहीं हुआ था। जो सुन अपना डेमन तो बड़ा खुश हो जाता है। तो वो दोही से पूछता है कि इंसान डेट पर क्या करते हैं। दोही बताती है कि कॉफी पीते हैं, लंच डिनर करते हैं। गुआन कहता है बस यही सब और कुछ खास नहीं। दोही कहती है क्या मेरे साथ ये सब करना खास नहीं है। जो सुन गुआन स्माइल करता है तभी उसे बटलर का कॉल आता है, उसे सवाल करने लग जाता है कि आप कहाँ पर हो, कैसे हो, मैं आपके रूम के बाहर खड़ा हूँ। तो दोही बता देती कि हम दोनों हान रिवर के पास हैं। तो गुआन भी उसे कह देता है कि हम दोनों डेट पर आए हैं। ये कहकर कॉल काट देता है। अब ये सुन बटलर शॉक होता है कि ये सब कब हुआ, कल तक तो बॉस काफी अपसेट थे। इधर गोवान एक कपल साइकिल को देखकर दोही से पूछता है कि मैं कब से सोच रहा हूँ कि ये अजीब सी चीज क्या है। दोही बताती है कि कपल साइकिल है। अब कपल सुनते ही गोवान तो काफी एक्साइटेड हो जाता है। तो उसे कहता है कि चलो ना फिर हम दोनों भी ट्राई करते हैं। दोही कहती है इतने भी खास नहीं है, लेकिन गोवान इतना ज्यादा एक्साइटेड था कि वो दोही को अपने साथ ले जाता है साइकिल चलाने के लिए। फिर तो दोनों काफी मस्ती करते हुए साइकिल चलाते हैं और बहुत सारी जगह घूमते हैं। तभी गोवान की नजर पड़ती है बोट्स पर, जिसके अंदर एक कपल होते हैं। तो वो दोही से कहता है कि चलो ना उसे भी ट्राई करते हैं। जो सुन दोही वाज लाइक आजकल सब कुछ कपल के लिए क्यों है, लेकिन गोवान को इतना एक्साइटेड देखकर कहती कि हाँ चलो चलते हैं। वहीं पर इधर हम सुवान को देखते हैं जो कि अब भी सोच में डूबी हुई थी कि दोही कुछ तो प्लान कर रही है, वरना वो इतनी आसानी से सब कुछ कैसे छोड़ सकती है। दोही क्या प्लान कर सकती है ये तो खुद ही पॉसिबिलिटीज बनाने लग जाती है और यही सब सोचते हुए उसका तो दिमाग ही खराब होने लग जाता है। कहती है मैं दोही के प्लान को समझ क्यों नहीं पा रही हूँ, हाई स्कूल में तो मेरा आईक्यू काफी ज्यादा हुआ करता था, शायद ज्यादा ड्रिंक करने की वजह से मेरे ब्रेन सेल्स मर गए हैं, इसीलिए मैं समझ नहीं पा रही हूँ, इसीलिए मुझे सोचना छोड़कर काम पर लगना होगा। इधर गुआन और दोही घूमते हुए एक ब्यूटीफुल जगह पर आते हैं और इस जगह को देखकर गुआन काफी खुश होता है। कहता है कि इन मैन मेड जगहों से ज्यादा अच्छा और कुछ भी नहीं है, मुझे तो गॉड के बनाए हुई चीजों से ज्यादा इंसानों के बनाई चीजें ज्यादा पसंद है। दोही पूछते क्या तुम्हें गॉड पसंद नहीं है? तो गुआन पूछता है कि क्या किसी को अपने बॉस पसंद होते हैं? नहीं ना, वैसे मैं गॉड से कभी आमने सामने नहीं मिला, इसीलिए मेरा उनसे कुछ खास अटैचमेंट नहीं है। जिस काम के लिए उन्होंने मुझे 200 साल साल पहले यहाँ भेजा था, मैं बस वही करे जा रहा हूँ। दोही कहती मैं सोच रही हूँ कि इन 200 सालों में तुम्हारी लाइफ कैसी रही होगी। कौन कहता है तुम समझ नहीं पाओगी। दोही कहती I know मैं समझ नहीं सकती कि अकेले तुमने ये 200 साल कैसे जिया होगा, मैं तो बस तुम्हें वैसे ही एक्सेप्ट करना चाहती हूँ जैसे तुम हो। गोवन उसे बताता है कि पहले हम डेमन्स इंसानों के गार्डियंस हुआ करते थे। एक ग्रीक वर्ड दायोमाई से हमारा नाम पड़ा डेमन, जिसका मतलब होता है एक ही किस्मत को शेयर करना। दोही कहती है हमारे लिए भी तो ये सही साबित हुआ और मैंने कहा भी तो था कि हमारी किस्मत सेम है। इससे दोनों एक दूसरे की ओर देखकर स्माइल करते हैं। तो दोही पूछते फिर इंसान डेमन्स को शैतान क्यों बुलाने लगे? गोवन बताता है कि क्योंकि कुछ डेमन्स ने गॉड का ऑर्डर ना मानकर बुरे काम करना शुरू कर दिए, क्योंकि ये काम इतना भी आसान नहीं है, लेकिन मैं इसे पिछले 200 सालों से करते आ रहा हूँ बिना कोई गलत काम किए। तो दोही उसे टीज करते हुए कहती कि वैसे तुम इतने भी बुरे नहीं हो। देन गोवन का हाथ होल्ड करके कहती कि तुम मेरे गार्डियन हो। दोनों स्माइल करते हैं, आंखें बंद करके यहाँ की फ्रेश एयर को एंजॉय करते हैं। जिसके बाद दोनों चले जाते हैं। तभी हम देखते हैं कि कोई तो उनकी फोटोज खींच रहा था। दोनों एक कैफे में पहुंच जाते हैं जहां गोवन ने कपल ड्रिंक सेट ऑर्डर किया था। अब अपने गोवन को तो वहाँ की वेट्रेस देखते ही रह जाती है। तो वो अपना कपल ड्रिंक सेट लेकर दोही के पास आता है। देन वो दोही से कहता है कि मुझे पहले तो लगता था कि इंसान काफी बेकार होते हैं, पर अब मुझे इंसान काफी क्यूट लगते हैं, जैसे किसी प्यारी किटी की तरह, जिससे मुझे काफी लगाव है और उसकी वजह से मुझे सारे कैट्स एंड किटन्स काफी पसंद आने लगे। दोही पूछती क्या अब तुम मुझे किसी कैट से कंपेयर कर रहे हो? तभी गोवन अपने पीछे एक कपल को एक दूसरे को बेबी बुलाते हुए सुनता है। तो वो दोही से कहता है कि अगर तुम्हें किटी नहीं पसंद तो क्या मैं तुम्हें बेबी बुलाऊं? दोही तो उसे थोड़ा टीज करते हुए कहती है नहीं। तो गोवन कहता है फिर तुम मुझे हबी बुलाओ। दोही हंसते हुए कहती कि पागल हो क्या, मैं नहीं बुलाने वाली। जो सुन गोवन थोड़ा नाराज हो जाता है, कहता है क्या मतलब है तुम्हारा, मैं तुम्हारा हस्बैंड हूँ। ये कहकर भाई साहब तो रूट कर दूसरी और अपना फेस कर लेता है। तो दोही अब उसे थोड़ा टीज करना बंद करके कहती है कि ठीक है ठीक है, किटी नाम सही है। गोवन भी उसे रूठते हुए कहता है कि नहीं तो अब मुझे पसंद नहीं है। तो ही उसे मनाने लग जाती है और सामने की ओर बोर्ड्स को दिखाते हुए कहती है कि क्या तुम दोबारा जाना चाहोगे। ये सब बोलकर वो अब गोवन को मनाने लगती है। पर हम देखते हैं कि कोई तो दूर से उनकी फोटोज क्लिक कर रहा था। अब ये कौन छुप कर उनकी फोटो क्लिक कर रहा था, देखेंगे हम अगले पार्ट में। इसी के साथ पार्ट 32 का एंड यहीं पर होता है। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो do subscribe and hit the bell icon. जल्दी ही मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए take care and bye bye.